हेलो बच्चों, चलिए देखते हैं एक्सरसाइज 1.1 चैप्टर फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। Given that HCF of these two numbers equal to 9, find LCM of these number. यहां पे क्या दे रखा है हमें, दो नंबर दे रखे हैं जिनका एचसीएफ 9 है, तो हमें इसकी हेल्प से एलसीएम फाइंड आउट करना है। अब कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, हमें डायरेक्ट यहां पे फैक्टर करके एलसीएम नहीं निकालना, हमें इस रिलेशन का यूज करते हुए हमें एलसीएम फाइंड आउट करना है। तो सिंपल सी बात है, Introduction के अंदर मैंने बताया था कि अगर हमें दो नंबर दे रखे हों और एलसीएम एचसीएफ के साथ उनका क्या रिलेशन होता है वो देख लो बस। LCM multiply HCF equal to क्या होता है, product of two number, product of two number, two number, बस ये रिलेशन होता है। हम इसी रिलेशन का यूज करते हुए हम इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। अब देखो बच्चों, हमें एचसीएफ दे रखा है 9, तो यहां पे एलसीएम को रखेंगे as it is, multiply HCF है 9, product of two number, two number हमारे पास क्या है 306 है और दूसरा नंबर क्या है 657 है। हमें निकालना है एलसीएम, तो यहां पे देखो LCM इक्वल टू 9 मल्टीप्लाई में है, राइट साइड जाएगा बच्चों, डिवाइड में चला जाएगा। 306 मल्टीप्लाई 657 डिवाइड बाय 9। अब हम क्या करेंगे, इसको 9 से डिवाइड करेंगे, 9 वन जा 9, 9 थ्री जा 27, फिर 3 बच गया 36 हो गया, 9 फोर जा 36। तो एलसीएम क्या आ गया हमारे पास यहाँ पे 34 मल्टीप्लाई 657। मल्टीप्लाई कर लेते हैं यहाँ पे 657 की 34 से, तो 4 सेवन जा 28 कैरी 2, 4 फाइव जा 20 और 2 22 कैरी 2, 4 सिक्स जा 24 और 2 26, 3 सेवन जा 21 कैरी 2, 3 फाइव जा 15 और 2 17 कैरी 1 और 3 सिक्स जा 18 और 1 19। ऐड कर लो इसको, 8 2 और 1 3, 6 और 7 13 कैरी 1, 9 और 2 1 और 11 और 1 12 कैरी 1, तो ये आ गया मेरे पास 22,338। तो एलसीएम क्या आ गया बच्चों हमारा 22,338। ये हमारा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया किस तरीके से निकालना था। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना। सारे के सारे आपको एनसीईआरटी के question, examples, previous year question और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी मैं आपको कराऊंगा। Thank you students for watching Nexa Classes video.